आज मैं आपको बताऊंगा कि current account और saving account में क्या फ़र्क होता है। saving account के नाम से ही पता चलता है कि ऐसा bank account जो हम अपनी मनी को सेव करने के लिए खुलवाते हैं, लेकिन current account का मतलब है कि ऐसा bank account जो हमेशा एक्टिव रहे हमारी day to day monetary transaction के लिए, ठीक है। saving account का मतलब सीधा सा यही होता है कि जो हमें इनकरेज करे मनी को सेव करने के लिए, ठीक है। और current account का मतलब होता है कि हमें अपने बिजनेस यूज़ के लिए और रेगुलर ट्रांजेक्शन के लिए एक अकाउंट ऐसा चाहिए जो हमेशा सूटेबल रहे हमारे रेगुलर ट्रांजेक्शन के लिए, तो current account उसके लिए सूटेबल है, ठीक है। तो और अगर हम saving account की बात करें तो saving account उन लोगों के लिए बढ़िया है जो जिनको रेगुलर सैलरी मिलती है, एक फिक्स सैलरी मिलती है, जो क्लब और ट्रस्ट या में काम करते हैं, ठीक है। और अगर बात करें हम current account की तो वो उन लोगों के लिए बढ़िया है जो कि बिजनेस में है, जिनका बड़ा बिजनेस है, ठीक है, रोज़ ट्रांजेक्शन करनी पड़ती है, सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट को लेकर काम करते हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम करते हैं, ठीक है। अगर रेस्ट्रिक्शन की बात करें तो saving account में एक रेस्ट्रिक्शन होती है डे टू डे और मंथली ट्रांजेक्शन करने की, लेकिन current account में ऐसी कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं होती है, ठीक है। अगर इंटरेस्ट की बात करें तो saving account में हमें चार से आठ के बीच इंटरेस्ट रेट देता है बैंक, लेकिन current account में हमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं देता है बैंक, ठीक है। और अगर हम ओपनिंग की बात करें तो saving account ईजिली खुल जाता है, कई बार तो जीरो बैलेंस पर खुल जाता है, लेकिन current account को खुलवाने के लिए हमें कुछ डिपॉजिट रखना पड़ता है।